नमस्कार, dr Ram Manohar Lohia Avadh university में एडमिशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म आ गए हैं, ऑनलाइन अब भरे जा सकते हैं। महत्वपूर्ण डेट्स की हम बात करेंगे, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करेंगे, एडमिशन प्रोसेस की, कोर्सेज की और फीस की बात करेंगे। सारी डिटेल्ड हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो पहले एडमिशन प्रोसेस की हम अगर बात करें, क्योंकि मैं इस समय आपको यूनिवर्सिटी का ब्राउज़र दिखा रहा हूँ, नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ, वहीं से डिटेल में आपको बता रहा हूँ। एडमिशन प्रोसेस की अगर बात करें तो मेरिट और एंट्रेंस एग्ज़ाम दोनों तरीके से एडमिशन होता है अलग अलग कोर्सेज में। मेरिट बेसिस पे भी कुछ कोर्सेज में एडमिशन होता है और कुछ कोर्सेज में एंट्रेंस एग्ज़ाम भी होता है। और सीधे हम कोर्सेज की तरफ चलते हैं। एमएससी फिजिक्स ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास रुपये फीस है। एमएससी इलेक्ट्रॉनिक्स ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास रुपये फीस है। एंड तो इनका एडमिशन एंट्रेंस एग्ज़ाम के बेसिस पे होगा। PG diploma VLSI design चालीस हज़ार फीस है पर ईयर की। और मैथ्स में एमएससी मैथ्स का प्रोग्राम है, ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास रुपये फीस है। इसके लिए भी आपको जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है। एमएससी बायोकेमिस्ट्री के लिए भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, इसकी फीस उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये है। एमएससी बायोटेक्नोलॉजी के लिए भी एंट्रेंस होता है, इसकी फ़ीस उनतालीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये है। डिपार्टमेंट ऑफ माइक्रोबायोलॉजी में भी एमएससी के लिए एंट्रेंस एग्जाम होता है, फीस उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये है। बीएससी, बीएससी मैथ्स ग्रुप और बीएससी बायो, बहुत सारे कोर्सेज के कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएंगे। चौबीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये फीस है। बीएससी में मैथ ग्रुप में आपको physics, maths, computer science, physics, math, chemistry, physics, maths, electronics, physics, maths, geology, physics, maths, geography, physics, maths, home science, इतने कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे आपको। और बायो में भी बहुत सारे कॉम्बिनेशन यहाँ पे हैं सब्जेक्ट के, zoology, botany, chemistry, zoology, botany, microbiology, zoology, botany, biochemistry, zoology, botany, biotechnology, zoology, botany, geography, zoology, botany, home science, zoology, botany, environmental science, इतने सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन हैं। एमएससी इन कंप्यूटर साइंस तीस हज़ार रुपये इसके लिए फ़ीस है, ये पर एनम की फ़ीस है। और PG diploma in bio informatics बीस हज़ार इसकी फ़ीस है प्रोग्राम की। Advance PG diploma in environmental monitoring and simulation बीस हज़ार इसकी फ़ीस है। ये डिप्लोमा कोर्सेज जितने भी हैं फ़ीस लगभग बीस हज़ार के आसपास है। इसमें सब में जो आपका एडमिशन है वो मेरिट बेसिस पे ही होगा।
एमएससी जियो फिजिक्स तीस हज़ार रुपये जो है फीस है पर ईयर की, ट्वेंटी सीट्स हैं, एडमिशन एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होगा। एमएससी जियोलॉजी का भी वही हाल है। एमए एमएससी ज्योग्राफी, तो ज्योग्राफी में मेरिट बेसिस पे एडमिशन होता है, एंट्रेंस एग्जाम भी हो सकता है अगर ज़्यादा एप्लीकेशंस आ जा रहे हैं तो। Economics, MA economics and rural development, इसके लिए एलिजिबिलिटी जो है वो बीए विद इकोनॉमिक्स होना चाहिए या बीए बीएससी मैथ्स से होनी चाहिए या बीकॉम या बीबीए, ये कोर्सेज आपने किया है तो MA economics and rural development में एडमिशन पा सकेंगे। एंट्रेंस एग्जाम एप्लीकेशन पे डिपेंड करता है, एप्लीकेशन ज़्यादा आएंगे तो एंट्रेंस एग्जाम होगा। एमए मास कम्युनिकेशन जर्नलिज्म की टोटल फीस उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये है। B Voc mass communication and journalism total fees उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये है। इस पर भी डिपेंड करेगा, एप्लीकेशन अगर जाता आते हैं तो एंट्रेंस एग्जाम पे होगा या तो मेरिट बेसिस पे एडमिशन होगा। एमटीए मेरिट बेसिस पे एडमिशन होता है। B Voc tourism hospitality, MTA master in tourism administration, MA history and culture और पीएचडी तो खैर अलग से एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे उसके लिए। और MA adult and continuing education छः हज़ार आठ सौ पचास रुपये फीस है। एमए अप्लाइड साइकोलॉजी नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस है। और B Voc in fashion designing उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास, PG diploma in fashion designing चौदह हज़ार आठ सौ पचास रुपये। एडमिशन जो है सारा का सारा मेरिट बेसिस पे है। बीपीए और एमपीए दोनों में एडमिशन मेरिट बेसिस पे होगा और पचास पचास इंटेक है, फीस यहाँ पे मेंशन नहीं है। बाकी बीएफए और एमएफए और post graduation in drawing, MA drawing and painting, तो ये सारे कोर्सेज हैं। एडमिशन जो है मेरिट बेसिस पे होगा। One year PG diploma in art education और ये सारे कोर्सेज में एडमिशन जो है मेरिट बेसिस पे ही होगा। एमए इंग्लिश जो है पहले मेरिट बेसिस पे होता था, इस साल के लिए कुछ कहा नहीं जा सकता है क्योंकि नया प्रोग्राम ये शुरू हुआ है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू। और तो ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन वाला ये यहाँ का बड़ा फ़ायदा है क्योंकि अन्य यूनिवर्सिटीज़ में एमए इंग्लिश वही कर सकता है जिसने ग्रेजुएशन में इंग्लिश कर रखी हो, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। आपका किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन है तब भी आप एमए इन इंग्लिश के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फीस जो है आपकी दस हज़ार के आसपास है। इसके अलावा सोशल वर्क में एमएसडब्ल्यू और master of public health, bachelor of social work BHW, तो इनकी कोर्सेज जो है ये सारे के सारे में एडमिशन जो आपका होगा वो मेरिट बेसिस पे होगा। फीस आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। एमटीए की बात की जा चुकी है पहले, एमटीए और बी वॉक दोनों में एडमिशन मेरिट बेसिस पे ही होगा।
हिंदी लैंग्वेज में कोई भी एमए हिंदी में एडमिशन ले सकता है, किसी भी विषय से आपका ग्रेजुएशन हो। फीस जो है छाछठ सौ रुपये, छः हज़ार छः सौ रुपये है, नॉर्मल फीस है। सिंधी भाषा में भी एमए होता है, छः हज़ार छः सौ रुपये फीस है और सिंधी भाषा में मास्टर्स यहाँ से किया जा सकता है। एमएड में एडमिशन जो है वो एनसीटीई के हिसाब से होता है और कुल 25 सीट्स हैं। PG diploma in women studies 9350 fees है और मेरिट बेसिस पर एडमिशन है यहाँ पे भी। MA in governance and public policy, MA in strategic studies, MA in IR international relation, इन तीनों में भी मेरिट बेसिस पे एडमिशन है और इनकी फीस जो है 9300 या 9850 के आसपास है। बीए की टोटल 300 सीट्स हैं और एडमिशन मेरिट बेसिस पे होगा और कॉम्बिनेशन कोर्सेज के बहुत सारे हैं यहाँ पे। आ, ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के विदिन है। ग्रुप ए से आप कोई एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश या संस्कृत, और ग्रुप बी में आप कोई एक लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, geography, home science, music, physical education, archaeology and museology, philosophy. Group C में economics, sociology, social work, political science, ancient history, xenology, psychology, ये सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हैं। फीस बीए की ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास रुपये पर एनम है और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू ये प्रोग्राम है, तो इसमें बहुत सारे आपको जो है माइनर सब्जेक्ट भी मिलेंगे अलग-अलग सेमेस्टर्स में। कॉमर्स के लिए बात करें तो M B A, M B A की जो फीस है अलग-अलग स्ट्रीम में एम बी ए, पहले जान लीजिए M B A, M B A finance control, M B A agri business, M B A tourism management, M B A hospitality and management, B B A, B C A, तो इन सारे कोर्सेज की फीस बी बी ए, B C A की बत्तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये और बाकी एम बी ए की फ़ीस जो है छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये के आसपास है। और एम बी ए में जो एडमिशन है वो ए के टी यू जो काउंसलिंग करवाता है उसी के थ्रू यहाँ पे एडमिशन होता है, तो उसके लिए आपको U P C E T का एग्ज़ाम देना होगा एम बी ए के लिए। एल एल एम के लिए पचास हज़ार चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है, मेरिट नहीं, यहाँ पे एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है एल एल एम के लिए। बीटेक में जो है एडमिशन आपका ये ए के टी यू की काउंसलिंग के थ्रू होता है, लेकिन कुछ सीट्स बच जाती हैं तब डायरेक्ट एडमिशन भी होता है और आपका इसमें लेटरल एंट्री का भी प्रावधान है, लेकिन सीट्स उसके लिए कम है। सी एस में छः सीट्स है लेटरल एंट्री की, I T में छः सीट्स हैं, सीट्स कम है लेकिन जो है एडमिशन लेटरल एंट्री का भी होता है।
जो इसकी ट्यूशन फीस है वो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास है। अलग अलग यहाँ पे ब्रांचेज में बीटेक है, सीएस में आपको बीटेक मिल जाएगा, आईटी में है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में है और mechanical engineering, electrical, civil, chemical, food technology, bio medical electronics, इतने सब्जेक्ट्स में आपको एमबीए मिल जाएगा। Master of computer application MCA का भी यहाँ पे कोर्स है और अट्ठावन हज़ार छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है एमसीए के लिए। बीपीईएस ट्वेल्थ के बाद आप कर सकते हैं, ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, जो है प्रोग्राम है और इसकी फ़ीस नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये पर ईयर की है। B P E S, M P E S, post graduation diploma in health and fitness management. तो बी पी ई एस के लिए और बी पी एड के लिए तो पहले मेरिट बेसिस पे एडमिशन होता था, एंट्रेंस एग्ज़ाम, फिर फिजिकल टेस्ट, ये सारा होता है इस डिपार्टमेंट में एडमिशन लेने के लिए। और M A in yoga therapy, P G diploma in yoga, इसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, मेरिट बेसिस पे एडमिशन है। बी फार्मा और बी फार्मा में भी लेटरल एंट्री का प्रावधान है और डी फार्मा, ये कोर्सेज हैं, इनमें जो एडमिशन है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होता है और फीस इसकी रिस्पेक्टिवली आप देख लीजिए सेवेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास है, सिक्सटी थाउजेंड डी फार्मा की है। और ये कैंपस में जितने कोर्सेज हैं उसकी मैंने बात की, फ़ीस की बात की, एडमिशन प्रोसीजर की बात की। बाकी मैं आपको कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से डिटेल आप जानकारी पा पाएंगे। इसके अलावा बहुत जल्दी मैं एक वीडियो आप तक लेके आऊँगा कि कैसे एप्लीकेशन फॉर्म भरना है स्टेप टू स्टेप, सो हम वहाँ पे वो देखेंगे। बाकी आपके जो सवाल हैं यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए, चाहे आ, किसी भी संबंध में यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए जो आपके सवाल हैं, कमेंट बॉक्स में लिख जाइए। बाकी स्टे ट्यून रहिए द University Connection. धन्यवाद, नमस्कार।